हर्याना से जुड़ी खबरों की तह तक जाने के लिए सब्सक्राइब करें खबर तहल का बेल आइकन को प्रेस करें और इस चैनल को सब्सक्राइब करें अब इस तरह फसल तयार करने का कोई फायदा नहीं इस तरह फसल तयार होने से धान की बाली नहीं आएगी इससे अच्छा तो अभी से समय रहते उखाड कर अपने पशो को चारा डाल सकते है कहीं तो काम आए जहां पुरे देश में बाड आयू ही है वहीं हर्याना का किसान बारिश के इंतजार में है और अपनी बिन पानी की फसल उखानी शुरू कर दिये इस और ना तो सरकार ध्यान दे रही है और ना ही किसानों की भगवान सुन रहा है हर्याना की किसान बरबादी की कगार पर है किसानों का कहना है कि बारिश नहीं होने से अपनी धान की लगाई हुई फसल को मजबूरन बर्बाद करना पड़ रहा है जितना खट इस फसल पर दवाईयों और पानी के लिए किया गया है अब आगे कर पाना संभव नहीं अपनी फसल को काटना ही सही है हबर तहलका के लिए जुलाना से विजंदर सीन की रिपोर्ट पानी देना पड़ता है सप्रेकरने पड़ते द्वाई डलनी पड़ती है नुक्सान है क्या कर रहे हैं आप इसको कितना नुक्सान बानते हैं आप परशान करें तो गल्म संभव पचाज शाहर रूपाय जाती है पांच्छे की लिए कई या कि लिए यह कितना नुक्सान होगा यह तो आपको मज़ूर ही हो काटने पड़ रही है मजबूर ही है जी है मजबूर ही है और क्या करें क्या करें है तिब इस पर खर्चा कैसे लगाए पानी है नहीं मगर पानी कैसे पकेगी तो बर्शात नहीं आई इसे जुड़ी खबरों की तह तक जाने के लिए सब्सक्राइब करें खबर तहल का बेल आइकन को प्रेस करें और इस चैनल को सब्सक्राइब करें